हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में monitor refresh rate कैसे सर्च करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम सेलेक्ट कर लेना है। यदि आपके केस में सिस्टम सेलेक्ट नहीं होगा तो इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्प्ले दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे नीचे एडवांस डिस्प्ले दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे उस मॉनिटर को सेलेक्ट कर लीजिएगा जिस मॉनिटर के अंदर आपको refresh rate चेंज करना है, यहाँ से आप मॉनिटर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे चूज refresh rate दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको रखना है, यहाँ पे अपने हिसाब से चूज कर लीजिएगा आपको कौन सा refresh rate रखना है। अब आप यहाँ पे जो भी refresh rate आप रखना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद इस तरह से विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कीप चेंज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये चेंजेज हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.